नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 5 जनवरी, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जन्म से लेकर 18 वर्ष तक के बाल हृदय रोगियों का यहां हो रहा मुफ्त इलाज। 6 जनवरी को बिहार में यहां लग रहा रोजगार मेला। KK pathak ने यूनिवर्सिटी व कॉलेजों को जारी किया नया फरमान। टिकट बुकिंग से लेकर ट्रेन की हर जानकारी पाए एक ऐप पर। भारत ने केपटाउन में जीत कर रचा इतिहास, सीरीज एक एक से बराबर। अब चले बढ़ते हैं बिहार की अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Savitribai Phule University में 111 पदों पर भर्ती। Savitribai Phule University में faculty के 111 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो उसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक website unipune.ac.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 31 जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार ने नेट या सेट जैसी कोई परीक्षा पास की हो, जिन डिसिप्लिन के लिए ये अनिवार्य नहीं है, उसके लिए बिना परीक्षा पास कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। जन्म से लेकर 18 वर्ष तक के बाल हृदय रोगियों का यहां हो रहा मुफ्त इलाज। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आईपीआरडी बिहार के तहत पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि बाल हृदय योजना के तहत जन्म से लेकर 18 वर्ष तक के बाल हृदय रोगियों का patna के आईजीआईसी और आईजीआईएमएस में निःशुल्क इलाज करवाया जा रहा है। ऐसे में आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हृदय रोगियों के कुछ प्रमुख लक्षण होते हैं, जैसे सांस फूलना एवं धड़कन तेज चलना, अत्यधिक रोना, शरीर, ओठ एवं जीभ का नीला पड़ना, वजन नहीं बढ़ना, रुक रुक कर दूध पीना, अत्यधिक थकावट महसूस करना और पैर, पेट एवं आंख के पास फूल जाना शामिल है। वहीं बाल हृदय योजना का लाभ उठाने के लिए कुछ जरूरी दस्तावेज भी होने आवश्यक है, जिनमें माता पिता एवं बच्चे का आधार कार्ड, यदि बच्चे का आधार कार्ड नहीं है तो उनका जन्म प्रमाण पत्र, 5 पासपोर्ट साइज फोटो, बच्चे का स्वास्थ्य जांच प्रतिवेदन और साथ ही माता पिता का सहमति पत्र शामिल है। इलाज हेतु नजदीकी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र अथवा जिला स्वास्थ्य समिति में जिला समन्वयक आरबीएसके से संपर्क करें या टोल फ्री नंबर 104 पर भी संपर्क किया जा सकता है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Ashok Dham के बारे में। Ashok Dham बिहार के lakhisarai जिले में स्थित भगवान शिव को समर्पित एक प्रसिद्ध मंदिर है। ऐसी मान्यता है कि अशोक नाम का चरवाहा प्रतिदिन गाय चराने के लिए जाया करता था। एक दिन गिल्ली डंडा खेलने के क्रम में उसने एक विशाल शिवलिंग को धरती के अंदर पड़ा देखा। उसने शिवलिंग को उखाड़ने की कोशिश की, लेकिन वह उसे जरा सा भी हिला तक नहीं पाया। इसके बाद उसी स्थान पर इस मंदिर का निर्माण किया गया। तभी से इस मंदिर का नाम Ashok Dham मंदिर पड़ गया। जगन्नाथपुरी धाम के शंकराचार्य ने मंदिर परिसर के पुनर्निर्माण का उद्घाटन किया। इस मंदिर में शिवरात्रि और सावन के महीने में श्रद्धालु भारी संख्या में इकट्ठा होते हैं। धार्मिक अनुष्ठानों के साथ साथ यह मंदिर मुंडन संस्कार के लिए भी बहुत लोकप्रिय है।
आज मोइनुल हक स्टेडियम में रणजी ट्रॉफी मिलेगी फ्री एंट्री। आज यानी कि 5 जनवरी को बिहार की राजधानी patna के मोइनुल हक स्टेडियम में रणजी ट्रॉफी का मुकाबला खेला जाने वाला है। ऐसे में इस मैच को लेकर स्टेडियम को सजाया गया है और साथ ही लोगों के बैठने के लिए प्रेस दरगाह में तमाम व्यवस्था की गई है। मालूम हो कि व्यवस्था बीसीसीआई के अधिकारियों की देखरेख में पूरा किया गया है। वहीं आज सुबह साढ़े आठ बजे स्टेडियम में बिहार और मुंबई की टीम के बीच टॉस किया जाएगा। बिहार क्रिकेट एसोसिएशन से मिली जानकारी के अनुसार रणजी ट्रॉफी देखने के लिए लोगों का प्रवेश निःशुल्क होगा। मालूम हो कि चार दिवसीय रणजी ट्रॉफी मैच में बिहार, मुंबई, केरल, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश के बीच मुकाबला होगा। KK pathak ने यूनिवर्सिटी व कॉलेजों को जारी किया नया फरमान। बिहार की शिक्षा व्यवस्था में सुधार आ सके इसके लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK pathak के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिससे कई शिक्षकों के बीच नाराजगी भी बनी हुई है। वहीं अब KK pathak के द्वारा राज्य के सभी यूनिवर्सिटी और कॉलेजों को लेकर एक नया फरमान जारी किया गया है, जिसके तहत अब राज्य भर के विश्वविद्यालयों और कॉलेजों में दो तरह के ही बैंक खाता होंगे, जिसमें से पहला खाता वेतन पेंशन भुगतान के लिए होगा तो वहीं दूसरा खाता अन्य कार्यों के लिए होगा। बता दें कि इस संबंध में विभाग की ओर से विश्वविद्यालय के कुलपतियों को निर्देश जारी कर दिया गया है। वहीं इसके अलावा विभाग के द्वारा विश्वविद्यालय और कॉलेजों में अभियंत्रण कोषांग का गठन करने का भी निर्देश दिया गया है। विभाग के द्वारा कहा गया है कि कोषांग में अभियंता आउटसोर्सिंग के माध्यम से रखे जाएंगे। बिहार वासियों ने 2023 में खरीदे बारह दशमलव आठ आठ लाख गाड़ियां। परिवहन विभाग के द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में पिछले साल यानी कि वर्ष 2023 में बारह लाख अट्ठासी हजार वाहनों की बिक्री हुई है। बता दें कि पिछले साल पूरे देश में कुल दो करोड़ उनतालीस लाख छत्तीस हजार एक सौ बावन वाहनों की बिक्री हुई है। ऐसे में देश की कुल बिक्री का पांच दशमलव तीन नौ प्रतिशत वाहन की बिक्री बिहार में हुई है। हालांकि विभागीय जानकारी के अनुसार सबसे ज्यादा वाहन की बिक्री वर्ष 2018 में बिहार में हुई थी। उस दौरान करीब बारह दशमलव आठ पांच लाख वाहन की बिक्री हुई थी, जिसके बाद वर्ष 2019 में बारह दशमलव छह पांच लाख वाहनों की बिक्री हुई और फिर कोविड के आने से वाहनों की बिक्री घट गई और वर्ष 2020 में वाहनों की बिक्री दस दशमलव तीन छह लाख हुई। इसके अगले साल यानी कि वर्ष 2021 में वाहनों की बिक्री दस दशमलव शून्य नौ लाख हुई और वर्ष 2022 में ग्यारह दशमलव दो नौ लाख वाहनों की बिक्री हुई। ऐसे में अब वर्ष 2023 में वाहनों की बिक्री ने रफ्तार पकड़ी है और बारह लाख अट्ठासी हजार वाहनों की बिक्री हो गई है। 6 जनवरी को बिहार में यहां लग रहा रोजगार मेला। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार के बक्सर में श्रम संसाधन विभाग एवं जिला नियोजनालय के तत्वावधान में औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान परिसर में अवस्थित संयुक्त श्रम भवन में 6 जनवरी 2024 को एक दिवसीय रोजगार मेला का आयोजन किया जाने वाला है। इस बारे में जिला नियोजन पदाधिकारी अनीश कुमार तिवारी के द्वारा अधिक जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस रोजगार मेला का आयोजन सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक किया जाएगा, जिसमें भाग लेने वाले अभ्यर्थियों के लिए 21 से 37 वर्ष तक की उम्र निर्धारित की गई है।
वहीं इस रोजगार मेला के तहत कुल 250 पदों पर भर्ती की जाएगी। ऐसे में इच्छुक अभ्यर्थी जो इस रोजगार मेला में भाग लेना चाहते हैं वह निर्धारित समय के बीच अपने प्रमाण पत्रों के साथ जिला नियोजनालय पहुंचकर इस अवसर का लाभ उठा सकते हैं। टिकट बुकिंग से लेकर ट्रेन की हर जानकारी पाएं एक ऐप पर। भारतीय रेलवे के द्वारा यात्रियों की सुविधाओं को देखते हुए एक ऐसे ऐप की तैयारी की जा रही है जिससे टिकटिंग, ट्रेन ट्रैकिंग और अन्य सर्विस यात्रियों को एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगी। बता दें कि वर्तमान में रेलवे के कई ऐप हैं जिसके जरिए यात्रियों को तमाम तरह के सर्विस प्रदान किए जाते हैं। ऐसे में भारतीय रेलवे के इन सभी अलग अलग ऐप को एक सुपर ऐप के तहत लाया जाएगा। मालूम हो कि सुपर ऐप का निर्माण सूचना प्रौद्योगिकी सिस्टम का काम संभालने वाले रेलवे की ब्रांच CRIS के द्वारा किया जाएगा। इस बारे में अधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सुपर ऐप यात्रियों के लिए सभी मौजूदा सुविधाओं जैसे रेल मदद, यूटीएस और नेशनल ट्रेन इंक्वायरी सिस्टम को कॉम्बाइन करेगा। मालूम हो कि ऐप के डेवलपमेंट और इसे तीन साल तक चलाने पर राष्ट्रीय ट्रांसपोर्टर का लगभग नब्बे करोड़ रुपए का खर्च आएगा। वहीं इस ऐप में IRCTC rail connect, e catering, food on track, IRCTC air का भी जोड़ा जाएगा। डीएलएड द्वितीय वर्ष की परीक्षा की नई तारीख आई सामने। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा वर्ष 2024 में आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं का संशोधित कैलेंडर जारी किया गया है, जिसके तहत डीएलएड सत्र 2022-24 के द्वितीय वर्ष और सत्र 2023-25 के प्रथम वर्ष की परीक्षा आयोजित करने के बारे में विभिन्न तिथियों के बारे में जानकारी मिली है। बता दें कि संशोधित कैलेंडर में द्वितीय वर्ष एवं सत्र 2023-25 के विद्यार्थियों के प्रथम वर्ष की परीक्षा आयोजित करते हुए जुलाई तक इन दोनों परीक्षाओं की परीक्षा फल जारी करने को कहा गया है, ताकि विद्यार्थी अगस्त 2024 में तृतीय चरण के शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल हो सके। मालूम हो कि अब डीएलएड द्वितीय वर्ष की परीक्षा 18 से 22 जुलाई 2024 तक न होकर 27 से 30 मई 2024 तक आयोजित की जाएगी और सत्र 2023-25 के प्रथम वर्ष की परीक्षा अब 10 से 16 जुलाई 2024 तक न होकर 1 से 7 जून 2024 तक होगी। सारण में होगी 45वीं जूनियर राष्ट्रीय हैंडबॉल चैंपियनशिप, 28 राज्य लेंगे भाग। 27 से 31 जनवरी 2024 तक बिहार के सारण के बनियापुर में हैंडबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा 45वीं जूनियर बालिका नेशनल हैंडबॉल का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें देश के 28 राज्यों के 600 से अधिक खिलाड़ी भाग लेंगे। बता दें कि इस बारे में सारण एमएलसी सच्चिदानंद राय के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी गई जानकारी के अनुसार इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए बिहार के विभिन्न जिलों से चयनित खिलाड़ियों में पच्चीस सदस्यीय बिहार टीम बनाई गई है। वहीं इस प्रतियोगिता को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। तैयारियों को पूरा करने के लिए एक आयोजन समिति का भी गठन किया गया है और साथ ही कई उप समितियां भी बनाई गई है। खिलाड़ियों के आने जाने और खाने पीने की व्यवस्था भी जिले में की जा रही है। उन्होंने बताया कि पिछले साल हैंडबॉल प्रतियोगिता में बिहार की टीम उपविजेता बनी थी।
आईजी शिवदीप लांडे ने संभाला पदभार, बदमाशों को लेकर कहा ये। बीते दिन आईजी शिवदीप वामनराव लांडे के द्वारा तिरहुत रेंज के आईजी का पदभार ग्रहण कर लिया गया और साथ ही उन्होंने इस दौरान कार्यालय में सभी कर्मियों से भी मुलाकात की। वहीं उन्होंने कहा कि अब देखना यह होगा कि यहाँ क्राइम का पैटर्न क्या रहता है। muzaffarpur जिले में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की हिस्ट्री रही है, इसलिए अपराधियों की कुंडली खंगाली जाएगी और उन्हें किसी भी सूरत में छोड़ा नहीं जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शिवदीप लांडे अपनी कड़क छवि को लेकर हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। इनकी पहली पोस्टिंग मुंगेर जिले के नक्सल प्रभावित जमालपुर में हुई थी। वहीं बिहार की राजधानी patna में उन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान मनचलों के खिलाफ सख्त अभियान चलाया था। वहीं इसके अलावा रोहतास में उन्होंने अवैध खनन के खिलाफ अभियान चलाया था और माफियाओं में हड़कंप मचा दिया था। बच्चों का आधार कार्ड इस उम्र तक दो बार जरूर कराएं अपडेट, वरना हो जाएगा बर्बाद। अगर आपके घर में भी बच्चे हैं और उनके आधार कार्ड है, लेकिन अगर अब तक आपने उनके आधार कार्ड को अपडेट नहीं करवाया है तो आपके लिए परेशानी बढ़ सकती है। बता दें कि unique identification authority of India के अनुसार बच्चों का आधार कार्ड वयस्क होने से पहले दो बार अपडेट करवाना बहुत जरूरी है। अगर आप इसे नहीं करवाते हैं तो बच्चों का आधार कार्ड किसी भी काम का नहीं रहेगा। बता दें कि इस बारे में यूआईडीएआई के आधार केंद्र के प्रभारी निशु शुक्ला के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बच्चों का आधार कार्ड एक बार पांच वर्ष की उम्र में अपडेट करवाना अनिवार्य है, तो वहीं दूसरी बार पंद्रह वर्ष की उम्र में अपडेट करवाना अनिवार्य है, जो कि आधार सेवा केंद्र पर जाकर करवाया जा सकता है। उन्नीस जनवरी से शुरू होगा बौद्ध महोत्सव, बड़ी योजनाएं होंगी प्रदर्शित। गया के बोध गया में 19 जनवरी 2024 को तीन दिवसीय बौद्ध महोत्सव का आयोजन होने वाला है, जो कि 21 जनवरी 2024 तक चलेगा। ऐसे में इस महोत्सव को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि इसके लिए 16 कार्य समिति का भी गठन किया गया है, जिन्हें विभिन्न विभिन्न दायित्व सौंपे गए हैं। मालूम हो कि इस महोत्सव में पंचायत दर्शन के माध्यम से पंचायत की उपलब्धियों को प्रदर्शित किया जाएगा। इस बारे में जिला पदाधिकारी डॉक्टर त्यागराजन एसएम के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि जिले के 50 पंचायत का चयन किया गया है, जिनके विभिन्न उन्मुखीकरण कार्यक्रम, नई योजनाओं और अन्य जनहित में किए गए कार्यों का प्रस्तुतिकरण किया जाएगा। वहीं सभी 50 पंचायत में से जिनके द्वारा बेहतरीन स्टॉल्स लगाए जाएंगे, उन्हें मंच पर सम्मानित भी किया जाएगा। इसके अलावा बौद्ध महोत्सव की थीम के साथ कॉफी मग बनाए जाएंगे। शिक्षा विभाग के माध्यम से विभिन्न न्यूज प्रतियोगिता का भी आयोजन किया जाएगा। बिहार की राजधानी में शुरू होगी फ्लोटिंग लाइब्रेरी। बहुत जल्दी बिहार की राजधानी patna में अब लोगों को फ्लोटिंग रेस्टोरेंट के बाद फ्लोटिंग लाइब्रेरी की सुविधा मिलने वाली है। बता दें कि एनबीटी यानी कि नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया के द्वारा गंगा किनारे गंगा की बातें शीर्षक से इस पहल की शुरुआत की जाने वाली है। इसके लिए एनबीटी और बिहार सरकार से बातचीत हो चुकी है और दोनों पक्षों के बीच सहमति भी बन गई है। इस परियोजना के संबंध में एनबीटी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस पहल का मुख्य उद्देश्य स्वच्छ गंगा अभियान के तहत खास तरह की नाव में किताबों को पढ़ने के लिए रखा गया है, ताकि किताबों के सहारे गंगा की महत्ता और उसके पर्यावरण की बेहतरी के लिए जरूरी बातें नई पीढ़ी जान सके। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार और आधिकारिक जानकारी के मुताबिक फ्लोटिंग लाइब्रेरी की अभी केवल औपचारिक शुरुआत है।
बिहार में फिर बदला मौसम का हाल। patna समेत राज्य के अलग अलग जिलों में लगातार मौसम का मिजाज बदल रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार दक्षिण हरियाणा व इसके आसपास चक्रवातीय परिसंचरण का क्षेत्र बना हुआ है। अगले 48 घंटों के दौरान अधिकतम तापमान में कोई विशेष बदलाव के आसार नहीं है। वहीं तीन दिनों के दौरान अधिसंख्य भागों के न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि का अनुमान है। बता दें कि आईएमडी बिहार के द्वारा जारी किए गए पूर्वानुमान के अनुसार आज राज्य के उत्तर मध्य एवं उत्तर पूर्व भागों के एक या दो स्थानों में घना कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है। वहीं राज्य के दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण मध्य भागों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना जताई गई है। राज्य के शेष जिलों में सुबह के समय हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है। जीतन राम मांझी ने KK pathak का किया गुणगान। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी जहां बीते कुछ दिनों से बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK pathak के ऊपर आरोप लगाए जा रहे थे, वहीं अब इन्होंने KK pathak का गुणगान किया है। बता दें कि जीतन राम मांझी के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा गया है कि वैसे तो KK pathak साहब शिक्षा के दिशा में अद्वितीय काम कर रहे हैं, पर यदि वह एक काम और कर दे तो शिक्षा के क्षेत्र में ऐतिहासिक सुधार हो जाएगा। मुख्य सचिव का बच्चा हो या चपरासी का, विधायक का बच्चा हो या मंत्री का, सरकार से वेतन उठाने वालों के बच्चे सरकारी स्कूल में ही पढ़ेंगे। मालूम हो कि इससे पहले जीतन राम मांझी के द्वारा शिक्षक नियुक्ति पोस्टिंग को लेकर सवाल उठाए गए थे। वहीं इसके अलावा उन्होंने KK pathak के नेतृत्व में नवनियुक्त शिक्षकों की पोस्टिंग में घोटाले के आरोप भी लगाए थे। मीशो के नाम पर ठगी करने वाले 12 साइबर अपराधी गिरफ्तार। बिहार के नवादा में वारसलीगंज पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर ग्राम सोढ़ीपुर स्थित छिलका के निकट बगीचा में छापेमारी करते हुए एक साथ 12 साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है और साथ ही इस दौरान पुलिस के द्वारा 22 आईफोन, चार अन्य एंड्रॉइड मोबाइल, चार कीपैड मोबाइल, दो बाइक और एक इलेक्ट्रिक साइकिल जब्त किए गए हैं। वहीं इसके अलावा पुलिस ने अपराधियों के पास से कस्टमरों का डाटा शीट भी जब्त किया है, जो ऑनलाइन मार्केटिंग कंपनी मीशो के कस्टमरों की बताई जा रही है। वहीं अपराधियों से पूछताछ के बाद यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि इन साइबर ठगों के द्वारा मीशो कंपनी के वेबसाइट पर खरीदारी करने वाले ग्राहकों से लकी ड्रॉ के नाम पर ठगी करने का काम किया जाता था। वहीं जिन बारह साइबर ठगों की गिरफ्तारी की गई है, उनकी पहचान मुकेश कुमार, चुन्नू कुमार, दिलखुश कुमार, जैकी कुमार, पिंटू कुमार, नवीन कुमार, संटू कुमार, अमित मुकेश कुमार, बिट्टू कुमार, आकाश कुमार और संतोष कुमार के रूप में की गई है। तिब्बत मोनेस्ट्री पहुंचे Tejashwi Yadav, दलाई लामा से की मुलाकात। बीते दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav बोधगया के तिब्बत मोनेस्ट्री पहुंचे, जहां उन्होंने बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा से मुलाकात की और उनका आशीर्वाद दिया। वहीं इस दौरान Tejashwi Yadav के द्वारा महाबोधि मंदिर के गर्भगृह में विशेष पूजा अर्चना भी की गई। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस दौरान Tejashwi Yadav के द्वारा बोधगया महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र में टूर ऑपरेटर्स और होटल एसोसिएशन के साथ पर्यटन नीति को लेकर बैठक की गई और साथ ही उन्होंने विभिन्न विभागीय योजनाओं का स्थल निरीक्षण किया और उसकी समीक्षा की। मालूम हो कि इस दौरान Tejashwi Yadav के साथ DM doctor Tyagarajan, SM, SSP Ashish Bharti, कृषि मंत्री कुमार सर्वजीत, सहकारिता मंत्री डॉक्टर सुरेंद्र प्रसाद यादव सहित कई लोग मौजूद रहे। वहीं patna आने के बाद Tejashwi Yadav अचानक से सीएम नीतीश से मिलने के लिए उनके आवास पहुंचे। हालांकि इस मुलाकात में क्या बातचीत हुई, इसको लेकर कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन इस मुलाकात ने राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ा दी है। तेजस्वी के बयान पर सुशील मोदी का पलटवार। बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और भाजपा नेता सुशील कुमार मोदी के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को संयोजक बनाए जाने के मामले पर अपनी टिप्पणी दी है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को झुंझुना दिया जा रहा है और ब्लैकमेल करके वो संयोजक बनने जा रहे हैं, इससे कोई फायदा होने वाला नहीं है। उन्होंने कहा कि क्या बंगाल, केरल सहित कई राज्यों में जो सीटों का मामला है, क्या वो इसे सुलझा पाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने Tejashwi Yadav के द्वारा भगवान राम पर दिए बयान को लेकर कहा कि लोगों को इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए। यह बात सही है कि लोगों को राम भी चाहिए और रोटी भी चाहिए। हिंदुओं की आस्था को चोट पहुंचाना इंडी गठबंधन का मकसद है। राहुल गांधी जो भी यात्रा कर ले, बस यात्रा करे या ट्रेन यात्रा करे, उसे कोई फायदा नहीं होने वाला है। मंत्री मदन सहनी ने सीएम नीतीश का नाम पीएम उम्मीदवार के लिए बढ़ाने को कहा। इन दिनों बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनाए जाने की चर्चाएं चल रही हैं। इसी कड़ी में अब जेडीयू से समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी के द्वारा अपनी टिप्पणी दी गई है। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश कुमार का नाम आगे बढ़ाना ही है तो प्रधानमंत्री के लिए आगे बढ़ाना चाहिए। हालांकि मुख्यमंत्री के द्वारा पहले ही कहा जा चुका है कि उन्हें कोई पद नहीं चाहिए, इसके बावजूद भी वो बिना पद के ही सभी विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने का काम कर रहे हैं। ऐसे में अब जो संयोजक के नाम को ही चर्चा हो रही है, वह चर्चा करने वाले कौन है? कांग्रेस के कुछ लोग, आरजेडी के कुछ लोग। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार का तो एक ही मकसद है और वह है बीजेपी को रोकना, उन्हें कोई पद नहीं चाहिए और यह बात उन्होंने पहले भी कई बार कही है। दो बार बिहार आएगी राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा, जाने क्यों? बीते दिन कांग्रेस नेता जयराम रमेश के द्वारा कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर जानकारी देते हुए बताया गया कि इस यात्रा की शुरुआत 14 जनवरी 2024 को मणिपुर की राजधानी इम्फाल से दोपहर 12 बजे होगी, जो कि 15 राज्यों से होकर गुजरेगी। वहीं यात्रा बिहार में दो बार आएगी। दरअसल पहली बार राहुल गांधी इस यात्रा के माध्यम से अररिया, पूर्णिया होते हुए बंगाल की ओर निकल जाएंगे और फिर दूसरी बार वहां से झारखंड, छत्तीसगढ़ होते हुए दोबारा सासाराम से बिहार घुसेंगे और वाराणसी के रास्ते उत्तर प्रदेश में प्रवेश करेंगे। बता दें कि जयराम रमेश के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राहुल गांधी बिहार में 425 किलोमीटर की यात्रा करेंगे और बिहार के सात जिलों को कवर करेंगे। वहीं यह पूरी यात्रा सड़सठ सौ किलोमीटर लंबी यात्रा होगी।
भारत ने केपटाउन में जीत कर रचा इतिहास, सीरीज एक एक से बराबर। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच खेले गए दूसरे टेस्ट मैच में भारत ने सात विकेट से जीत अपने नाम कर ली और इस जीत के साथ भारतीय टीम के द्वारा केपटाउन में इतिहास रचने का काम किया गया। बता दें कि भारत की जीत के साथ यह सीरीज एक एक की बराबरी के साथ समाप्त हुई। बीते दिन हुए इस मैच में तिरसठ के स्कोर से आगे खेलने उतरी साउथ अफ्रीका की दूसरी पारी सिर्फ एक सौ छिहत्तर रनों पर सिमट गई, जिसके बाद साउथ अफ्रीका ने भारत को जीत के लिए उन्नासी रन का लक्ष्य दिया, जिसका पीछा करते हुए टीम इंडिया के द्वारा तीन विकेट खोकर अस्सी रन बनाते हुए हासिल कर लिया गया। इसी के साथ रोहित शर्मा ऐसे दूसरे भारतीय कप्तान बने हैं जिनकी अगुवाई में टीम इंडिया अफ्रीकी धरती पर टेस्ट सीरीज ड्रॉ करवाने में सफल रही है। मालूम हो कि इस मैच में मोहम्मद सिराज के द्वारा अपने नाम सात विकेट किए गए, तो वहीं जसप्रीत बुमराह के द्वारा भी अपने नाम आठ विकेट किए गए हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। खाजवा की लड़ाई में औरंगजेब ने शाह सुजा को सोलह सौ उनसठ में पराजित किया। छत्रपति शिवाजी महाराज ने सोलह सौ इकहत्तर में मुगलों से सलहर क्षेत्र को अपने कब्जे में किया। अठारह सौ तिरानवे में योग गुरु और आध्यात्मिक गुरु श्री योगानंद जी का जन्म गोरखपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। केंद्रीय बिक्री कर अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन में प्रभाव में आया। दक्षिण शिखर सम्मेलन काठमांडू में दो हज़ार दो से शुरू हुआ। उद्घाटन सत्र में पाकिस्तान के राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ ने भारत के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाया, पर भारतीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा भरोसे के लायक नहीं। भारत और नेपाल ने पारगमन संधि की अवधि को दो हज़ार छह में तीन महीने के लिए बढ़ाया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री पद की शपथ दो हज़ार नौ में ली। हरित राजस्थान अभियान के तहत डूंगरपुर जिला प्रशासन द्वारा जिले भर में फैली बंजर पहाड़ियों की हरितिमा लौटाने के लिए ग्यारह व बारह अगस्त दो हज़ार नौ को किए गए छह लाख से अधिक पौधारोपण की मुहिम को Guinness book of world record में सम्मिलित कर लिया गया। भारतीय संचार उपग्रह जी सैट चौदह को दो हज़ार चौदह में सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित किया गया। मुगल शासक शहाबुद्दीन मोहम्मद शाहजहां का जन्म उन्नीस सौ बानवे में लाहौर में हुआ था। सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह का जन्म सोलह सौ छियासठ में हुआ। भारत के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी तथा पत्रकार बारिंद्र कुमार घोष का जन्म अठारह सौ अस्सी में हुआ था। भारतीय गुरु परमहंस योगानंद जी का जन्म अठारह सौ तिरानवे में हुआ था। भारतीय जनता पार्टी के नेता मुरली मनोहर जोशी का जन्म उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था। भारतीय खिलाड़ी मंसूर अली खान पटौदी का जन्म उन्नीस सौ इकतालीस में हुआ था। भारतीय अभिनेत्री दीपिका पादुकोण का जन्म उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का जन्म उन्नीस सौ पचपन में हुआ था। प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान, समाज सुधारक, लेखक तथा पाली भाषा के मूर्धन्य विद्वान भदंत आनंद कौशल्यायन का जन्म उन्नीस सौ पाँच में हुआ था। कवि साहित्यकार अशोक कुमार शुक्ला का जन्म उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। वायरल में आज हम बात करेंगे फ्री रिचार्ज के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे फ्री रिचार्ज के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि क्या आपको एक व्हाट्सएप फॉरवर्ड प्राप्त हुआ है जिसमें दावा किया गया है कि पीएम नरेंद्र मोदी सभी भारतीय उपयोगकर्ताओं को तीन महीने का फ्री रिचार्ज दे रहे हैं। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि सावधान, ये दावा फर्जी है, भारत सरकार ऐसी योजना नहीं चला रही, यह धोखाधड़ी का प्रयास है।
व्हाट्सएप यूजर्स जल्द चुन पाएंगे इनपुट और आउटपुट डिवाइस। व्हाट्सएप अपने विंडोज ऐप के लिए एक नए फीचर पर काम कर रही है। जल्द आपको विंडोज ऐप में वीडियो एंड वॉइस का एक ऑप्शन मिलेगा, जिसकी मदद से आप इनपुट और आउटपुट डिवाइस चुन पाएंगे, यानी आप speaker, laptop speaker, headphone, earphone आदि के बीच स्विच कर पाएंगे। अगर आपने कोई कैमरा लैपटॉप के साथ अटैच किया है तो आप इसे भी चेंज कर पाएंगे। फिलहाल विंडोज ऐप में इनपुट और आउटपुट डिवाइस चुनने के लिए कोई भी सेटिंग उपलब्ध नहीं है। यूजर्स को ये काम ऐप सेटिंग के अंदर जाकर करना पड़ता है, यानी लैपटॉप में ऐप सेटिंग में जाकर इनपुट और आउटपुट डिवाइस बदलना पड़ता है। इस काम को आसान बनाने के लिए कंपनी नया ऑप्शन ऐप के अंदर दे रही है। फिलहाल ये अपडेट विंडोज बीटा के दो दशमलव दो चार शून्य एक दशमलव शून्य दशमलव शून्य वर्जन में देखा गया है। आने वाले समय में कंपनी इसे सभी के लिए रोल आउट कर सकती है। इनपुट और आउटपुट डिवाइस चुनने की सुविधा से ऑडियो और वीडियो कॉल क्वालिटी में भी बदलाव आएगा और आपका एक्सपीरियंस बदलेगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में देश का पहला कन्या सैनिक स्कूल किस शहर में खोला गया है? ऑप्शन ए बिहार के जमुई, ऑप्शन बी बिहार के patna, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश के प्रयागराज, ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश के वृंदावन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश के वृंदावन। अगला सवाल, हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने कहां में भारत का महावाणिज्य दूतावास खोलने की अनुमति दी है? ऑप्शन ए कनाडा के टोरंटो, ऑप्शन बी सऊदी अरब के दुबई, ऑप्शन सी न्यूजीलैंड के ऑकलैंड शहर, ऑप्शन डी अमेरिका में न्यूयॉर्क। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी न्यूजीलैंड के ऑकलैंड शहर। अगला सवाल, हाल ही में किस किस बैंक ने सीसीआईएल से संबंधित सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए एक समझौता किया? ऑप्शन ए आरबीआई और bank of England, option B bank of India और bank of England, option C state bank of India और bank of England, option D Canara bank और बैंक ऑफ इंग्लैंड। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए आरबीआई और बैंक ऑफ इंग्लैंड। अगला सवाल, बिहार में खिलाफत आंदोलन कब प्रारंभ हुए थे? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ उन्नीस, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ उन्नीस। अगला सवाल, खिलाफत आंदोलन के दौरान निम्न में से कौन महिला नेता सक्रिय रही थी? Option A B Amma, option B Aruna Asaf Ali, option C lady Anis Imam, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बी अम्मा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राजीव कुमार, राजकिशोर महतो, अनवर करीम खान, विवेक मिश्रा, रोहित कुमार, शोभानंद ठाकुर, विवेक कुमार, विकास दास, रवि कुमार राम, अतीक खान, पूनम कुमारी, नेहा कुमारी, मोहम्मद शकीर हुसैन, कांति कुमारी, रविशंकर। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले गए मैच में भारतीय टीम के किस किस खिलाड़ियों के खेल ने आपको प्रभावित किया? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।